Hello friends, welcome back to our channel. Himachal Pradesh PGT history का जो एग्ज़ाम 16 अगस्त 2020 को हुआ था, उस एग्ज़ाम का सॉल्यूशन लेके आपके बीच आए हैं। इस वीडियो में हम हिमाचल का पार्ट डिस्कस करेंगे। टोटल जो क्वेश्चन आए थे एग्ज़ाम में वो 85 थे और उन 85 क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन जो थे वो हिमाचल के थे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन था, in which district of HP is Suketi lake. आपको बताना है सुकेती जो झील है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है। ऑप्शंस थे शिमला, कुल्लू, सिरमौर, चंबा। स्टूडेंट्स, इसका राइट आंसर है सिरमौर। जो सुकेती लेक है वो आपकी सुकेती फॉसिल पार्क नाहन के समीप स्थित है। सुकेती फॉसिल पार्क को शिवालिक फॉसिल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, जो कि स्टेब्लिश हुआ था 1974 में। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर। अगला क्वेश्चन है, Tantgari stream is a tributary of dash. आपको बताना है तांतगारी जो जलधारा है वो किस नदी की सहायक नदी है। ऑप्शंस हैं ब्यास, रावी, सतलुज एंड यमुना। तो आपका जो राइट आंसर है वो है रावी। तांतगारी जो है वो भरमौर से निकलती है, पीर पंजाल के फुटहिल से निकलती है, चंबा से, और काफ़ी मेन ये स्ट्रीम है जो ट्रिब्यूटरी है रिवर रावी की। हमारा अगला क्वेश्चन है, which pass joins Chamba and Pangi. आपको बताना है ऑप्शन जो दिए हैं चार, इनमें से कौन सा जो पास है वो चंबा और पांगी को आपस में जोड़ता है। ऑप्शंस इस प्रकार है, साच पास, कुगती, मकोरी, मुलारी। तो राइट आंसर है option A, that is Sach pass. Sach pass Chamba और पांगी को आपस में कनेक्ट करता है। वहीं कुगती पास जो है लाहौल और भरमौर को आपस में जोड़ता है। मकोरी जो जोत है आपका कांगड़ा में है और मुलारी आपका स्थित है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। अगला क्वेश्चन है हमारा, in which district of Himachal is Sasur Gompa. आपको बताना है ससुर गोम्पा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है। ऑप्शंस है लाहौल स्पीति, किन्नौर, चंबा एंड कुल्लू। तो आपका जो राइट आंसर है वो डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति। जो ससुर गोम्पा है वो आपके डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति के केलोंग में स्थित है। काफ़ी बड़ी ये मॉनेस्ट्री है, काफ़ी प्रमुख मॉनेस्ट्री है केलोंग की। और जून के माह में यहाँ सिसु फेयर का आयोजन भी किया जाता है, जो बहुत फेमस फेयर है केलोंग का। और इस मेले के दौरान जो है मॉनेस्ट्री में मास्क डांस भी परफॉर्म किया जाता है, जो खुद में ही एक अनूठा डांस है जो लाहौल की संस्कृति को दर्शाता है। तो स्टूडेंट, इसका राइट आंसर है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति। अगला क्वेश्चन है हमारा, Rupi Bhava sanctuary is in district of dash. आपको बताना है रूपी भावा जो सेंचुरी है वो किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ऑप्शंस है किन्नौर, शिमला, मंडी एंड बिलासपुर। तो इसका जो राइट आंसर है वो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। 503 स्क्वायर किलोमीटर में ये जो है सेंचुरी फैली है, जो कि स्थित है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है in which district of Himachal is Shila peak. आपको बताना है जो शीला पीक है, जो शीला चोटी है, वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है। ऑप्शंस है लाहौल स्पीति, चंबा, कुल्लू एंड किन्नौर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। स्टूडेंट्स, इसमें काफ़ी कंट्रोवर्सी, ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल है शीला पीक, बिकॉज काफ़ी बुक्स में इसको लिखा गया है कि Shila is the highest peak in Himachal Pradesh, जो कि गलत है। मैं आपको बताना चाहूँगा जो हाईएस्ट पीक है हिमाचल प्रदेश की वो है रियो पोरगेल, वो भी जिला किन्नौर में ही स्थित है। रियो पोरगेल की जो हाइट है वो है 6816 मीटर अप्रॉक्सीमेटली, और वहीं शीला पीक की जो हाइट है वो है 6132 मीटर्स अप्रॉक्सीमेटली। तो प्लीज़ इस को करेक्ट कर लें, Shila peak is not the highest peak in Himachal. आपका जो हाईएस्ट पीक है वो है रियो पुरगिल, परंतु यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था कि शीला पीक कहाँ स्थित है, तो उसका जो राइट आंसर है वो है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर, जो कि है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है आपका, when was the Kangra cooperative bank setup. आपको बताना है कांगड़ा सहकारी बैंक जो है कि उसकी स्थापना कब हुई थी। ऑप्शंस थे 1960, 1967, 1971, 1974। स्टूडेंट्स, ये चारों के चारों ऑप्शन जो हैं वो गलत हैं, बिकॉज अकॉर्डिंग टू जो website of Kangra cooperative bank, जो कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक स्टैब्लिश हुआ है वो हुआ था 17 मार्च 1920 में। तो ये इस तरह का ऑप्शन नहीं है। अगर आपको इस क्वेश्चन में डाउट है तो प्लीज़ आप कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक की वेबसाइट जो है प्लीज़ विजिट कीजिए, वहाँ इसके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन दी गई है। स्टूडेंट्स, इसके अलावा हमारी कुछ पब्लिकेशंस भी हैं हीलियोस की। हिमाचल 360 काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब है जो हिमाचल का हर जो आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, डिटेल इन्फॉर्मेशन वो कवर करती है। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बुक अवेलेबल है। इसके अलावा एच एस मेंस के लिए 120 और 270 भी मार्केट में अवेलेबल हैं। ये सारी की सारी पब्लिकेशंस जो है और हमारी मैगजीन जो है आपके नियरेस्ट बुक स्टोर में अवेलेबल है, तो आप वहाँ से इन्हें प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको ये बुक्स नहीं मिलती हैं तो आप हमें भी कॉल कर सकते हैं। वीडियो के एंड में आपको हमारा नंबर ज़रूर मिल जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो है in which month is Dhungri fair held at Manali. आपको बताना है किस माह में जो है मनाली में ढूंगरी फेयर का आयोजन किया जाता है। तो उसका जो राइट आंसर है वो है मई, जो कि ऑप्शन सी। ढूंगरी फेयर जो है माता हिडिंबा के सम्मान में हर साल मई के महीने में आयोजित किया जाता है। हिडिंबा माता के मंदिर में ये आयोजन होता है और हर साल बड़ी धूमधाम से इसे मनाया जाता है, जिसमें स्थानीय देवी देवता भी पार्टिसिपेट करते हैं। तो उसका जो राइट आंसर है वो है मई, जो है कि आपका ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है Who founded the Chamba princely state? आपको बताना है चंबा रियासत की स्थापना किसने की थी। आपके ऑप्शंस हैं मरु, सेन वर्मन, हंस वर्मन और नन ऑफ these. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए मरु। आपको बताना चाहूँगा 550 एडी के आसपास जो है मरु ने चंबा रियासत जो प्रिंसली स्टेट वो स्टैब्लिश की थी, जिसकी कैपिटल थी भरमौर, और बाद में 920 में राजा साहिल वर्मन ने इस कैपिटल को जो शिफ्ट कर दिया था चंबा में। जो चंबा शहर है उसकी स्थापना जो साहिल वर्मन ने की थी। तो स्टूडेंट्स काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं इस क्वेश्चन पे। तो इधर पूछा गया था जो चंबा प्रिंसली स्टेट के बारे में कि वो कब इस्टेब्लिश हुई थी और कि, आ, किसने सॉरी इस्टेब्लिश की थी। तो राइट आंसर है मारू। और जब आपको चंबा टाउन के बारे में पूछा जाएगा तो चंबा टाउन के जो फाउंडर थे वो राजा साहिल वर्मन थे। तो प्लीज़ इन दोनों क्वेश्चन में आप कंफ्यूज ना हो। हमारा अगला क्वेश्चन है who was the speaker of HP Vidhan Sabha which was elected in 1977। आपको बताना है 1977 में जो विधानसभा के जो आपके स्पीकर थे, अध्यक्ष थे, वो कौन थे। ऑप्शन है रंजीत सिंह वर्मा, सरवण कुमार, राणा कुलतार चंद और ठाकुर सिंह नेगी। इसमें जो आपके सरवण कुमार हैं वो अध्यक्ष रहे थे हिमाचल विधानसभा के 1979 में। टी एस नेगी अध्यक्ष रहे हैं 82, 84 और 93 में, और राणा कुलतार चंद जो है वो विधानसभा के स्पीकर हैं 1977 में। तो इसका राइट आंसर है option C. Students, I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर करें, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। इसके अलावा हमारी एच एस प्री की टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है जो काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस में आप ले सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो जो है एच एस की सीरीज चाहिए या फिर हमारी बुक्स चाहिए तो प्लीज़ स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप इन्हें मंगवा सकते हैं या फिर हमें ईमेल भी कर सकते हैं। स्पेशल इशू जो हिमाचल थर्टी डेज़ का वो मार्केट में अवेलेबल है। आपके सुझावों का हमें इंतज़ार रहेगा। Thank you and all the best.